नमस्कार, स्वागत है आपका tick tv में। मैं हूं आपके साथ अनुराधा। इस समय बात करेंगे हम सीरियल radha mohan की, जहां पर अब जो Mohan है वो दो बड़े खेल खेलने वाला है। जो यहाँ आपने मेरा यहाँ पर थंबनेल भी देख लिया होगा, जहां पर दामिनी एक तरफ जेल में है तो दूसरी तरफ यहाँ पर भू-, भूषण मामा का सच पता चल गया है। जहाँ भूषण मामा का सच पता चलने के बाद अब जो यहाँ Mohan है वो दोनों को जेल भेजेगा। हालांकि दामिनी का सच पहले खुलेगा, इसलिए वो पहले ही जेल की कैद, कैद में चली जाएगी। तो वहीं पर भूषण मामा इन सब के मास्टर माइंड है, मास्टर, अ, प्लानर है। ये सच खुलने के बाद अब Mohan जो है वो कड़ा सबक सिखाने वाला है। यहाँ पर Mohan का ये ब-, बड़ा फैसला दामिनी, भूषण मामा सबके होश उड़ा देगा। लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पे कोल्ड स्टोरेज को लेकर के अब तक राज रिवील नहीं हुआ है, जहाँ कोल्ड स्टोरेज को का जो दरवाजा है वो भी खुलवाया, लेकिन यहाँ पर अब तक राधा का कुछ अता पता नहीं चला है। तो आखिरकार राधा किस कोने में छुपी हुई है जो यहाँ पर Mohan को नहीं मिली है। जहाँ शो के ट्रैक में अभी तक यही दिखाया जा रहा है कि Mohan जेल में है। यहाँ पर दामिनी जो है एडवोकेट से बात करती है और यहाँ पर Mohan की बेल करवाने की मांग करती है। जहां Mohan की बेल होगी तो यहाँ पर Mohan जो है वो राधा की पता ल-, राधा को लेकर के ढूंढता हुआ नजर आएगा, साथ ही साथ उसके बारे में अब पता करवाएगा। जहां एक तरफ यहाँ पर राजों का खुलासा होगा तो दूसरी तरफ यहाँ पर जो है वो कई सारे ट्विस्ट होते हुए नजर आने वाले हैं। जहां अब एक बड़ा नया मोड़ जो है वो अब एक नई कहानी की ओर ले जाता हुआ नजर आएगा, जहां Mohan को पता चल जाएगा कि राधा जो है वो कहाँ है कहाँ नहीं है। यानी कि सबसे पहले जो नजर पड़ेगी वो कादम्बरी की पड़ेगी और कादम्बरी ही यहाँ पर राधा की बात जान बचाएगी। लेकिन राधा यहाँ पर जब होश में आएगी तो Mohan को पहचानने से इनकार कर देगी और साथ ही साथ यहाँ पर नाटक करेगी, क्योंकि यहाँ पर कादम्बरी को सच बता देगी। यहाँ पर वो कहेगी कि मैं ऐसा इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मैं दामिनी का सच लेकर आना चाहती हूँ। जहाँ अब दामिनी का सच अब Mohan जान जाएगा और Mohan जानने के बाद अब यहाँ, यहाँ पर दामिनी को सबक सिखाने वाला है। यानी कि यहाँ पर दामिनी को गले दबा करके पहले ये कहेगा कि मुझे सब कुछ सच पता चल गया है, मुझे पता चल चुका है कि ये सारा खेल किसने खेला है, इन सब खेल के पीछे तू है। मेरी राधा जब तक यहाँ पर मेरे पास थी तब तक वो यही कह रही थी कि तूने यहाँ पर जो है वो जान ली है, तूने यहाँ पर तुलसी को मारा है, लेकिन उस वक्त मैंने गौर नहीं किया था। लेकिन कहीं ना कहीं अब मुझे यही लगता है कि यहाँ पर जो खेल हो रहा है वो सही, सही में सही हिसाब से वो तेरी वजह से ही हो रहा है। अब मुझे बता दे कि आखिरकार मेरी राधा कहाँ है, नहीं तो मैं तेरी जान ले लूंगा। जहाँ ये सारी बातें कहने के और सुनने के बाद अब यहाँ पर जो दामिनी है वो काफी ज्यादा डर जाती है, लेकिन यहाँ पर नहीं बताती कोई भी सच्चाई। लेकिन यहाँ पर कादम्बरी भी जब यहाँ पर ये कहती है कि हम तुम्हें जेल में डाल, डाल देंगे और हम जो है वो तुम्हें बड़ी सजा देंगे, नहीं तो बता दो राधा, अ, दाम, राधा कहाँ है दामिनी। जहाँ ये सारी बातें बताने के बाद दामिनी बता देगी कि वो मेरे पास नहीं बल्कि भूषण मामा की कैद में है। भूषण मामा जेल से फरार हो चुके हैं और उन्होंने यहाँ पर राधा को कैद करके रखा है। जहाँ ये सारी बातें सुनने के बाद अब यहाँ पर जो मो-, भूषण मामा है अब उसका सच का रिवील होते ही Mohan काफी ज्यादा डर जाएगा, क्योंकि उसे बस यही लगा रहेगा कि वो कैसे भी करके राधा की जान बचाए। क्योंकि यहाँ पर भूषण मामा ने पहले यहाँ पर केतकी और राधा दोनों की इज्जत लूटने की कोशिश की थी। अब ऐसे में तो यहाँ पर राधा की जो हालत है वो नाजुक है, तो अब ना जाने वो राधा के साथ क्या करेंगे। जहाँ ये सारी बातें होने के बाद अब यहाँ पर जो Mohan है वो बताएगा अब सारी सच्चाई, और साथ ही साथ यहाँ पर जो Mohan है अब भूषण मामा को अरेस्ट करवाता हुआ नजर आएगा, यानी कि भूषण मामा के अड्डे तक पहुंचेगा, अड्डे से यहाँ पर जो है वो राधा की जान बचाएगा। जहाँ राधा की जान बचाने के बाद उसे हॉस्पिटल लेकर जाएगा, साथ ही साथ भूषण मामा को अब यहाँ पर जेल की सलाखों के पीछे भेजने वाला है। यानी कि यहाँ पर दोनों के दोनों जो दा-, जानी दुश्मन थे राधा के, वो दोनों अब यहाँ पर जेल जाने वाले हैं। साथ ही साथ यहाँ पर सच का जो खुलासा है वो हो जाएगा, यानी कि सच के खुलासे के बाद दामिनी अब यहाँ पर जोर जोर से Mohan के सामने चिल्लाती हुई नजर आएगी, जहां वो ये कहेगी कि Mohan मैं तुमसे प्यार करती थी, इसलिए मैंने तुमसे ये सारा जो है वो खेल करवाया है, मैंने इसलिए राधा की जान लेने की कोशिश की थी, लेकिन तुमने जो है यहाँ पर ये सारा नहीं होने दिया, लेकिन अब जो है मैं यहाँ पर राधा की जान लेकर रहूंगी। अब Mohan जो है वो कैसे यहाँ पर Damini की चालों से बचाएगा, क्या वो जा-, काले जादू का इस्तेमाल करेगी Damini, ये देखना गाइस बेहद ही दिलचस्प होगा। फिलहाल इस शो में बस इतना ही, मैं चलती हूँ, नमस्कार और धन्यवाद।